हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल Gk GSS में स्वागत है। आज हम आपको UGC NET में स्वामी विवेकानंद के बारे में बताएंगे, जो नए सिलेबस के अकॉर्डिंग स्वामी विवेकानंद जी के बारे में दिया गया है। आपको जो मैंने नया सिलेबस में बताया है, इकाई थर्ड, उसमें एक यूनिट थ्री में भारतीय राजनीतिक विचारक, उसमें से स्वामी विवेकानंद को अब की बार सिलेबस में शामिल किया गया है, जो 2019 में एग्जाम होगा जून में, तो उसमें स्वामी विवेकानंद जी के को दिया गया है। आपको स्वामी विवेकानंद को पढ़ना है। तो हम आपको इस वीडियो में स्वामी विवेकानंद जी के बारे में बताएंगे, जो उनसे महत्वपूर्ण इम्पोर्टेंट तथ्य हैं उनके बारे में बताएंगे। तो आइए शुरू करते हैं अपना इस वीडियो को। आप हमारे इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो स्वामी विवेकानंद का जन्म जो है वो 12 जनवरी अट्ठारह सौ तिरसठ ईस्वी में हुआ था और इनकी मृत्यु जो है 1902 में 4 जुलाई को, 4 जुलाई 1902 को इनकी मृत्यु हुई थी। ये मानववादी चिंतन कहलाते हैं, मानववादी चिंतन थे। अगर आ जाएगा कि स्वामी विवेकानंद कौन, कौन से चिंतन थे, मानववादी चिंतन इन, ये इनके बारे में सही होगा। ये बेलूर मठ बंगाल के रहने वाले थे, वहाँ पर इनका जन्म हुआ था। बेलूर मठ जो है ये बंगाल में है, आपका पश्चिम बंगाल जो है वहाँ पे। इनके पिता का नाम विश्वनाथ दत्ता तथा माता का नाम भुवनेश्वरी था। नए नए शामिल किए गए स्वामी विवेकानंद, तो इसलिए इनसे पूछा जा सकता है इनसे संबंधित, तो इसलिए आप लोग इन पे अवश्य ध्यान दीजिएगा। जितना भी सिलेबस में नया शामिल किया गया उनमें ज़रूर ध्यान दीजिएगा आप लोग। तो स्वामी विवेकानंद आधुनिक भारत के सन्यासी, विचारक, दार्शनिक और प्रचारक थे। क्या क्या थे? सन्यासी थे, विचारक थे, दार्शनिक और प्रचारक थे। इन्होंने राजनीति में कभी भी भाग नहीं लिया, लेकिन राष्ट्रीय गौरव के प्रति चेतना जागृत की और पश्चिम में भारतीय संस्कृति के महत्व को इन्होंने बढ़ाया। पश्चिम में जो भारत का जो है पूर्वी, पूर्व के देशों का इन्होंने महत्व बढ़ा दिया। स्वामी जी ने भारत की परंपरा एवं संस्कृति का पश्चिम के देशों में गुणगान किया तथा भारत का लोहा भी मनवाया। इन्होंने भारत का बहुत ही व्यापक रूप में प्रचार प्रसार किया पश्चिम के देशों में। नहीं तो पहले पश्चिम के देश पूरब के देशों को या भारत को कुछ समझते नहीं थे। 12 जनवरी इनका जो जन्म दिवस है अभी कल ही था 2019 में, 12 जनवरी 2019 को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया गया। फिर इनका जो है बचपन का नाम इनके नरेंद्र दत्त था। इन्होंने शिकागो की जो विश्व हिंद विश्व धर्म महासभा में हुई थी, शिकागो के धर्म सम्मेलन में भाग लिया था। सन अट्ठारह सौ तिरानवे में इन्होंने भारत का प्रतिनिधित्व किया था। विश्व विश्व धर्म महासभा में भारत की ओर से सनातन धर्म का इन्होंने प्रतिनिधित्व किया था। तो ये लोग, ये आप लोग याद रखिएगा कि सन अट्ठारह शिकागो के धर्म सम्मेलन में इन्होंने भारत की ओर से सनातन धर्म का प्रतिनिधित्व किया था। इतना जरूर याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। आगे है गुरु रामकृष्ण परमहंस। गुरु राम, इनके जो गुरु थे वो रामकृष्ण परमहंस जी इनके गुरु थे। इन्होंने शिकागो के धर्म सम्मेलन में जो भाषण दिया था उसमें ये था कि मेरी प्यारे भाइयों एवं बहनों, ये मेरे प्यारे अमेरी अमरीकी भाइयों एवं बहनों से शुरुआत इन्होंने की थी, तो बहुत प्रसिद्ध है, आप लोग इसको ज़रूर याद रखिएगा। फिर उसके बाद है रामकृष्ण मिशन की स्थापना सन अठारह सौ सत्तानवे में बेलूर में की। इसका उद्देश्य समाज सेवा करना था। जो रामकृष्ण मिशन की उन्होंने स्थापना की थी अठारह सौ सत्तानवे में बेलूर में की थी, बेलूर मठ जो आपका बंगाल में है, तो ये इम्पोर्टेंट है। और इन्होंने इन्हें मानववादी चिंतन इसलिए कहा जाता है क्योंकि इन्होंने मानव सेवा को ही सर्वप्रथम पहला धर्म माना है। मानव सेवा ही सच्चा धर्म है, तो इन्होंने इसलिए इन्हें मानववादी चिंतन भी कहा जाता है। मानववादी चिंतक थे। इनका उद्देश्य जो है कृतियों में कर्म योग और पतंजलि के योग सूत्रों का टीका महत्वपूर्ण है। आगे है वेदांत के विख्यात और प्रभावशाली आध्यात्मिक गुरु थे। वेदांत के विख्यात और प्रभावशाली आध्यात्मिक गुरु थे। आप लोगों को मुझे केवल बस सुनना है और आप जो देख रहे हैं उसे देख भी सकते हैं, नोट भी कर सकते हैं कहीं पे जो आपको इम्पोर्टेंट लगे आपको। लेकिन बुक एक बार ज़रूर पढ़नी है, आप बुक ज़रूर पढ़ लीजिएगा। उसके बाद ये तो फैक्ट है, फैक्ट मैं केवल बता रहा हूँ, ये जो एग्जाम में आने की संभावना रहती है, जिससे बाकी और कहीं से पूछा नहीं जाता, जाता इसी से ही पूछे जाते हैं। फिर आगे है साहित्यिक कार्य क्या थे इनके। दर्शन, दर्शन से संबंधित था राजयोग पुस्तक और आधुनिक वेदांत, ये दर्शन है इनके। कथन, इनका फेमस कथन जो था आप देख लीजिए, उठो जागो और तब तक नहीं रुको जब तक लक्ष्य आपको प्राप्त न हो जाए। ये आप लोगों पर भी यही लागू होता है कि उठो जागो और तब तक नहीं रुको जब तक आपको अपने लक्ष्य की प्राप्ति न हो जाए। तो ये इनका प्रसिद्ध कथन था स्वामी विवेकानंद जी का। आगे आप लोग इनकी प्रमुख कृतियाँ देख लीजिए। आधुनिक भारत, मॉडर्न इंडिया, इंग्लिश में मॉडर्न इंडिया और उस तरह आधुनिक भारत, जातिवाद और चक्र, the cycle of caste, Bharat और उसकी समस्याएं, भारत और उसकी समस्याएं, इंडिया एंड हर प्रॉब्लम्स। फिर उसके बाद है जन जनार्दन के प्रति हमारे कर्तव्य और ड्यूटीज टू द मासेज. मैंने इसलिए इंग्लिश में बताया क्योंकि अगर आपको हिंदी में नहीं आता रहे, इंग्लिश में देखे रहेंगे तो समझ सकते हैं। इंग्लिश में कभी कभी पूछ लिया जा, जा सकता है कि इसको मॉडर्न इंडिया को हिंदी में लिख देंगे तब आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैंने इंग्लिश में बता दिया। अधिकारवाद की बुराइयाँ, द इविल्स ऑफ अधिकारवाद। फिर आगे आपका है मानववाद का आध्यात्मिक आधार, ये स्वामी जी से संबंधित जो है। स्वामी जी मुख्य मुख्य सरोकार परम सत्य और परम ब्रह्म से था। ब्रह्म की ब्रह्म की परिभाषा सच्चिदानंद के रूप में दी है। विवेकानंद ने आध्यात्मिक साधना विधि का खंडन किया। उन्होंने मनुष्य की सेवा करने पर बल दिया, मनुष्य सेवा को ही परम धर्म माना। तो विवेकानंद ने आध्यात्मिक साधना विधि का खंडन किया है। दरिद्र नारायण की संकल्पना प्रस्तुत की है। दरिद्र नारायण की इन्होंने संकल्पना जो है प्रस्तुत की है। दरिद्र नारायण संकल्पना क्या है, हम आपको दरिद्र नारायण संकल्पना के बारे में बता रहे हैं। दरिद्र नारायण जो संकल्पना आपकी है, इसमें है दरिद्र को नारायण मानकर उसकी सेवा और सहायता करना है, तभी हमारी आत्मा इतनी पावन हो सकेगी कि उसे ईश्वर का साक्षात्कार हो सकेगा। ये है दरिद्र नारायण संकल्पना, अर्थात दरिद्र को नारायण मानकर उसकी सेवा करना है। एक इन्होंने स्वामी जी ने दीन दुखी असहाय और पीड़ित मानवता की सेवा ही ईश्वर की सच्ची सेवा है। इन्होंने इसको कहा था कि जो दीन दुखी पीड़ित है उनकी सेवा ही ईश्वर की सच्ची सेवा है। आगे है, इन्होंने मानववाद के आध्यात्मिक आधार का प्रतिपादन किया। तो इन्होंने मानववाद के आध्यात्मिक आधार का प्रतिपादन किया, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आपका है जात पात के नियमों में ढील देने का समर्थन और अस्पृश्यता का विरोध किया। जात पात के नियमों में ढील देने का समर्थन इन्होंने किया, जो ऊंच नीच भेदभाव था उसका समर्थन किया और अस्पृश्यता का इन्होंने विरोध किया, छुआछूत का। आगे है ब्राह्मणों के एकाधिकारवाद का विरोध किया, सभी को बराबर का हक प्रत्येक क्षेत्र में दिए जाने का इन्होंने समर्थन किया है। तो सबको प्रत्येक क्षेत्र में बराबर का हक दिया जाए, इसके लिए इसका इन्होंने समर्थन किया है। इन्होंने स्वामी जी ने शूद्रों के लिए शिक्षा की ज़्यादा आवश्यकता पर बल दिया। क्यों बल दिया? शूद्र जो है काफ़ी पिछड़े हैं, काफ़ी पिछड़े में आते हैं, निम्न कैटेगरी में, इसलिए इन्होंने क्या कहा कि ब्राह्मण वर्ग जो है अपने आप को मेधावी समझता है और शूद्र को जो है जड़ बुद्धि मानता है। इसलिए इन्होंने यह तर्क दिया कि यदि ब्राह्मण के लिए एक शिक्षक की ज़रूरत है तो शूद्र के लिए जो है दस शिक्षक की ज़रूरत है, क्योंकि शूद्र जो पिछड़ा वर्ग है, पिछड़ा है, और ये ब्राह्मण वर्ग जो है वो मतलब प्रबुद्ध वर्ग है, तो इसलिए इनको कम शिक्षा के लिए और शूद्रों को अधिक शिक्षा पर इन्होंने बल दिया। स्वतंत्रता का महत्व, स्वतंत्रता को इन्होंने बहुत ही महत्व दिया।
इनके अनुसार आध्यात्मिक साधना आध्यात्मिक स्वतंत्रता की मांग करती है। मातृभूमि का निस्वार्थ सेवा ही सच्चा कर्मयोग है। स्वामी जी ने मनुष्य की संपूर्ण एवं सर्वव्यापक स्वतंत्रता पर बल दिया। धर्म से संबंधित इनके बारे में देख लीजिए। स्वामी जी ने सभी धर्मों को एक समान माना है। कोई भी धर्म, सभी धर्म एक समान है, ईश्वर एक है। समाजवाद से संबंधित देख लीजिए। समानता का सिद्धांत समाजवाद का मूल मंत्र है। समाजवाद का ध्येय आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक और आध्यात्मिक क्षेत्र में समानता से है। मतलब सभी क्षेत्रों में समानता से है समाजवाद का ध्येय जो है आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक और आध्यात्मिक क्षेत्र से है, ना कि केवल आर्थिक क्षेत्र से ही है। इसमें चारों क्षेत्रों से है। व्यक्ति को साध्य, समाज को साधन मानता है, वह व्यक्तिवाद है। जो व्यक्ति को साध्य मान, मानता है और समाज को साधन, वही वह व्यक्तिवाद है। आगे है समाज को साध्य, व्यक्ति को साधन, वह समाजवाद है। भारत के यूरोपीयकरण का इन्होंने विरोध किया है। भारत के यूरोपीयकरण का स्वामी जी ने विरोध किया है। आगे है रविंद्रनाथ ठाकुर का कथन है इनके बारे में। यदि आप भारत को जानना चाहते हैं तो विवेकानंद को पढ़िए, उनमें आप सब कुछ सकारात्मक पाएंगे, नकारात्मक नकारात्मक कुछ भी नहीं पाएंगे। तो ये रविंद्रनाथ ठाकुर का कथन है। अगर कथन आ जाता आ जाता है कि किसने कथन कहा है तो रविंद्रनाथ ठाकुर को याद रखिएगा, उन्होंने स्वामी विवेकानंद जी के बारे में कहा है। फिर आगे है उन्नीसवीं सदी के अतिरिक्त आखिरी वर्षों में विवेकानंद लगभग सशस्त्र या हिंसक क्रांति के जरिए देश को आज़ाद कराना चाहते थे। पहले सशस्त्र क्रांति के माध्यम, हिंसक क्रांति के माध्यम से नहीं आज़ाद कराना चाहते थे, लेकिन बाद में उन्नीसवीं सदी के आखिरी वर्षों में ये हिंसक क्रांति और सशस्त्र के जरिए देश को आज़ाद कराना चाहते थे। ये याद रखिएगा कि कथन और कारण में इस तरह पूछा जा सकता है, या तो आपको चार विकल्प के रूप में इस तरह में पूछा जा सकता है, तो याद रखिएगा जरूर। एकला चलो की नीति का भी इन्होंने पालन किया। अंत में एकला चलो की नीति का इन्होंने पालन किया। शिक्षा दर्शन इनके देख लीजिए जो इम्पोर्टेंट ये भी है। स्वामी जी मैकेले द्वारा प्रतिपादित उस समय प्रचलित अंग्रेजी शिक्षा की शिक्षा व्यवस्था के विरोधी थे। उस समय जो प्रचलित थी अंग्रेजी शिक्षा व्यवस्था उसके विरोधी थे। वह ऐसी शिक्षा चाहते थे जिससे बालक का सर्वांगीण विकास हो सके। ये सैद्धांतिक शिक्षा के पक्ष में नहीं थे। व्यवहारिक शिक्षा को व्यक्ति के लिए उपयोगी मानते थे। व्यवहारिक शिक्षा जो है व्यक्ति के लिए उपयोगी है, सैद्धांतिक शिक्षा के पक्ष में स्वामी जी बिल्कुल नहीं थे। स्वामी जी का कथन है, तुमको कार्य के सभी क्षेत्रों में व्यवहारिक बनना पड़ेगा। सिद्धांतों के ढेरों ने संपूर्ण देश का विनाश कर दिया है। ये स्वामी जी का कथन है। कथन में दे के पूछा जा सकता है ये किसका कथन है, तो ये आपका स्वामी विवेकानंद जी द्वारा ये कथन कहा गया है।
शिक्षा के दर्शन के आधारभूत सिद्धांत, इनके जो शिक्षा दर्शन के आधारभूत सिद्धांत है उसको देख लीजिए। मैंने मुख्य मुख्य को केवल बताया है। शिक्षा ऐसी हो जिससे बालक का सर्वांगीण विकास हो सके, शारीरिक, मानसिक, आत्मिक सभी रूपों का विकास हो सके, बालक का सर्वांगीण विकास हो सके, बालक एवं बालिका को समान शिक्षा का अवसर मिले, धार्मिक शिक्षा आचरण एवं संस्कारों द्वारा देनी चाहिए, देश की आर्थिक प्रगति के लिए तकनीकी शिक्षा की व्यवस्था की जाए। तो फ्रेंड्स, इतना मुख्य मुख्य बातें थी स्वामी विवेकानंद जी के बारे में जो आपके सिलेबस में नया जुड़ा है। तो फ्रेंड्स, हमारे इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।